मैं इस्लामुद्दीन खान और आप देख रहे हैं prahar times. एक आइसक्रीम की फैक्ट्री में शनिवार की सुबह अमोनिया गैस का रिसाव होने से पंद्रह लोगों की तबीयत बिगड़ गई है। मथुरा शहर के फरहा नगला चंद्रभान क्षेत्र में आज सुबह आइसक्रीम बनाने वाली एक फैक्ट्री की पाइप टूटने से अमोनिया गैस गांव में फैल गई, जिसकी वजह से लोगों का दम घुटने लगा और सांस लेने में तकलीफ होने लगी। इस घटना से इलाके में हड़कंप मच गया। लगातार लोगों को सांस लेने में तकलीफें होने लगी। यहां तक कि जब लोगों की तबीयत ज़्यादा बिगड़ने लगी तो इसकी सूचना police और फैक्ट्री के कर्मचारियों को दी गई। मौके पर police, फायर ब्रिगेड, एम्बुलेंस गांव में पहुंचकर बीमार लोगों को जिला अस्पताल पहुंचाया गया।
जो पाइप जहाँ से गल गया है पाइप, वहाँ से लीकेज हुआ है वाल्व के पास में से। तो इन्होंने फैक्ट्री वालों ने पहले हमारे पहुँचने से पहले ही जो है मेन वाल्व जो था सिलेंडर से जो मेन वाल्व था वो बंद कर दिया है। अभी पूरी तरह नॉर्मल है।
कितने लोग इसमें कुछ बताया गया?
अब ये जानकारी नहीं तो प्रशासन के लोग बताएंगे कितनी।
लेकिन कुछ गांव यहाँ के लोगों का कहना है कि लापरवाही रही, काफ़ी घंटों से वो लीकेज हो रही थी, इन लोगों ने नहीं कर पाए।
ना ना ऐसा नहीं है, दस मिनट के अंदर बंद कर दिया गया है। वो जो सिस्टम में थोड़ी बहुत गैस थी वो थोड़ा लीक होती रही है, बस वो मेन से बंद कर दिया गया है पहले ही।
कौन सी गैस?
अमोनिया।
अमोनिया।
जी हाँ, ये नगला चंद्रभान में।
कहाँ से? किसकी फैक्ट्री थी?
वो फैक्ट्री का नाम तो मालूम ना, मतलब सी इकतीस है सर, साइड ए में।
नहीं, क्या बनता है उसमें?
उसमें बर्फ़ बनती है, बर्फ़।
कितने लोग भर्ती हुए हैं?
यहाँ तो पूरा गांव ही साहब, पूरे गांव को भगदड़ मच गई, गांव से बाहर छोड़ के चले गए।
आपको किस तरीके की परेशानी हो रही है?
मेरे को साहब परेशानी अब है, सर भारी है, आंखों में जलन है और गले में जलन है।
अब डॉक्टर ने चेकअप किया, क्या बताया, कुछ बताया?
उनने तो कह दिया कोई दवा नहीं है इसकी, और तुम आंखों वाले के पास रेफर कर रहे हैं, आंखों वाले को दिखा लो।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम चंचल सैनी है। इंडस इंडस्ट्रियल एरिया नगला चंद्रभान में हम रहते हैं।
कहाँ के रहने वाले हो?
वहाँ पे कॉलोनी के पीछे बर्फ़ फैक्ट्री है, वहाँ पे सिलेंडर फटा है वहाँ पे गैस का, तो उसके कारण पूरी कॉलोनी के लोग सब परेशान हैं। सब अपने बच्चों को लेके भागे अपनी जान बचाने के लिए। और यहाँ पे अभी आठ लोग आए हमारे।
यहाँ कितने लोग आए हैं? बाकी के लोग अब कहाँ हैं?
बाकी के लोग सब कोई अपनी फैमिली को किसी hospital ले गया है, कोई किसी में ले गया है। सब लोग एडमिट हैं वहाँ पे।
अब आप क्या क्या चाहते हो इसमें?
क्या चाहते हैं, उस कंपनी को बंद कराना चाहते हैं। उससे पहले भी कई तीन चार बार गैस लीक हुआ है, पर अभी तक कोई कार्रवाई हुई कार्रवाई नहीं हुई है उसमें।
फायर ब्रिगेड और फैक्ट्री के कर्मचारी पाइप से गैस रिसाव रोकने में जुट गए। काफ़ी देर बाद पाइप को ठीक किया जा सका। वहीं गैस रिसाव से ग्रामीणों सहित आसपास के इलाकों में दहशत का माहौल है। तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए prahar times.